Holi हिंदू धर्म के प्रमुख त्योहारों में से एक है। हिंदू पंचांग के अनुसार ये पर्व फागुन मास की पूर्णिमा तिथि को मनाया जाता है। Holi सिर्फ एक त्यौहार या परंपरा ही नहीं है, बल्कि ये पर्यावरण और हमारे सेहत के लिए भी बेहद महत्वपूर्ण है। Holi मनाने का धार्मिक कारण आप सभी जानते हैं, लेकिन इसके पीछे का वैज्ञानिक कारण आज हम आपके लिए लेकर आए हैं। Welcome to the Rewa's gallery. Point number एक, Holika Dahan का वैज्ञानिक कारण। Holi के एक दिन पूर्व Holika Dahan का त्यौहार मनाया जाता है। Holika Dahan का ये त्यौहार भारत के साथ साथ Nepal के भी कई हिस्सों में मनाया जाता है। इस दिन लोग लकड़ियों तथा उपलों की होलिका बनाकर उसे जलाते हैं और उसकी परिक्रमा करते हैं। शरद ऋतु की समाप्ति और वसंत ऋतु के आगमन का ये काल पर्यावरण और शरीर में कीटाणुओं, बैक्टीरिया की वृद्धि कर देता है। लेकिन जब होलिका जलाई जाती है तो उससे आसपास का तापमान 50 से 60 डिग्री सेल्सियस तक बढ़ जाता है। होलिका से निकलता अग्नि का ताप शरीर और आसपास के वातावरण, पर्यावरण में मौजूद रोगाणुओं, बैक्टीरिया अर्थात जर्म्स को नष्ट कर देता है और शरीर को ऊर्जा और स्फूर्ति प्रदान कर स्वस्थ रखता है। पॉइंट नंबर दो, मौसम परिवर्तन के कारण बड़ी सुस्ती और आलस को दूर करना। Holi का त्यौहार साल में ऐसे समय पर आता है जब मौसम के बदलाव के कारण लोगों में निंद्रा, थकान, सुस्ती और आलस का प्रभाव होता है, परंतु Holi के कारण सब जोश और उमंग से भर जाते हैं। लोग एक दूसरे पर रंग, अबीर, गुलाल लगाते हैं, ढोल बजाकर Holi के गीत गाते हैं। ढोलक, झांझ और मंजीरों की धुन के साथ साथ नृत्य और संगीत वह रंगों में डूब जाते हैं। सभी के घर जा जाकर रंग लगाते हैं। ये सभी बातें मानवीय शरीर को नई ऊर्जा प्रदान करती है। इसके अतिरिक्त रंग और अबीर जो प्राकृतिक अर्थात शुद्ध रूप में बना हो, वह शरीर पर अत्यंत प्रभावकारी असर डालता है।
पॉइंट नंबर तीन, प्राकृतिक रंगों से त्वचा में निखार बढ़ना। नेचुरोपैथी के अनुसार Holi पर शरीर पर ढाक के फूलों से तैयार किया गया रंगीन पानी, विशुद्ध रूप से तैयार अबीर और गुलाल डालने से शरीर पर इसका सुकूनदायक प्रभाव पड़ता है और ये शरीर को ताजगी प्रदान करते हैं। जीव वैज्ञानिकों के अनुसार प्राचीन काल से अबीर गुलाल को कुदरती चीज़ों से तैयार किया जाता रहा है। इसमें फूलों से लेकर मसालों तक का प्रयोग किया जाता है। फूलों की प्रकृति और मसालों के एंटीसेप्टिक खूबियाँ खास तौर पर स्किन के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती हैं। अबीर गुलाल जब त्वचा के रोम छिद्रों से शरीर में पहुंचता है तो त्वचा के रंग में इजाफा करने के साथ साथ बेजान परत को हटाता है। प्राकृतिक रंगों में प्रयोग हल्दी, पलास के फूल, नीम की पत्तियां, मकई का आटा, चुकंदर का रस, फेस पैक और स्क्रब की तरह ही काम करते हैं और शरीर में निखार लाते हैं।
पॉइंट नंबर चार, Holi के रंगों का कलर थेरेपी द्वारा शरीर पर प्रभाव।
Holi में इस्तेमाल होने वाले अलग-अलग रंग एक कलर थेरेपी की तरह काम करते हैं। ये रंग शरीर और दिमाग को संतुलित कर दिमाग को तेज करते हैं तथा इन रंगों को देखने से शरीर में हार्मोन और रसायन रिलीज होते हैं जो रोगों से राहत दिलाते हैं। इजिप्ट और चाइना में इस कलर थेरेपी का इस्तेमाल प्राचीन समय से इलाज के लिए किया जाता रहा है।
पॉइंट नंबर पाँच, स्वच्छता, शुभता और सकारात्मकता का जीवन में प्रवेश।
Holi के मौके पर लोग अपने घरों की खूब अच्छे से साफ सफाई करते हैं, जिससे धूल, गंदगी, मच्छरों और अन्य कीटाणुओं का सफाया हो जाता है। एक साफ सुथरा घर आमतौर पर सभी के लिए सुखद एहसास लेकर आता है और सकारात्मक ऊर्जा का प्रवाह करता है।
आप सभी को Holika Dahan और Holi की हार्दिक शुभकामनाएं। धन्यवाद।